मस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज मैं आप से बात करूंगी एक ही पोधे पर हम कैसे जादा से जादा फूल पाएं कैसे उसको बहुत जादा घना बनाएं और जैसे कि आप देख रहे हैं ये मेरी बास्केट्स इस तरह से आप अपनी बास्केट्स बना सकते हैं जो गर्मियों में भी फूलों से भरी रहेंगी गर्मियों में आप इनमें पर्सलेंड पर्चूल का लगाएं रंग पिरंगे कलर्स एक साथ लगाएं जो बिलकुल फूलों से भरी हुई बास्केट्स आपकी गर्मियों में भी इतनी सुन्दर लगेंगी कि बस सब देखते ही रह जाएं तो उसके लिए आपको करना क्या है कैसे हम पोथे पर जादा से जादा फूल पाएं उसके लिए हमें क्या-क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए क्या-क्या हमें करना चाहिए तो इस वीडियो में मैं इस बारे में ही बात करूंगी दोस्तों जो मेरी बास्केट्स आप देख रहे हैं ये ऐसे ही घनी नहीं हुई है इन पर ऐसे ही बहुत ज़्यादा फूल नहीं आ रहे हैं ये मेरा डेली का जो काम है वो मैं आज आपको बताऊंगी जो मैं इनके साथ करती हूँ जिससे ये और भी जादा और भी जादा घने होते जा रहे हैं उन पर फूलों की मात्रा बढ़ती जा रही है तो क्या है वो चीजें चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जब हम कोई भी प्लांट लगाते हैं या फिर बास्केट लगाते हैं तो हमें डेली जब फूल वाले पोधे होते हैं उनमें देखना चाहिए कि कौन सा फूल हमारा मुर्जा रहा है अगले दिन हमें जरूर हर एक दिन सुबह उठके हमें चैक करना चाहिए जो पोधे को बहुत ज़रूरी है प्लांट की अगर आप पोधे को बहुत जादा घना बनाना चाहते हैं चाहते हैं कि एक ही पोधे पर आप धेरो फूल ले सकें तो डेली चैक करें जो भी फूल मुर्जा रहा हो उसको एकदम से वहां से तोड़ दें इससे पोधे की एनरजी बिलकुल भी वैश्ट नहीं होती है और पोधे की जो एनरजी है वो सारी नए फूल बनाने में लग जाती है अगर पोधे पर फूल सूप जाता है तो वो बीज बनना स्टार्ट हो जाता है उसमें और पोधे पर फूल आने कम हो जाते हैं तो यह सबसे बड़ा कारण है पो जा रहा है तो ताकि मेरे पोधे पर फूल आने कम हो तो मैं बिलकुल अच्छे से डेली चेक करती हो गर एक भी फूल मुझे मुर्जाया हुआ लगता है देखे नीचे से इस तरह से बहुत सारे नए निकलियां आती हैं और हमारा पोधा घना बनता जाता है और फूलों की मात करेंगे एक ही पोधे पर तो अच्छे से चेक करें अगर एक आद भी हमारा रह जाता है और वह हमारा बीज बनना शुरू हो जाता है हमारे पोधे पर फूल आने कम हो जाते हैं तो आप देख सकते हैं इन छोटे छोटे से एक पोधे पर ही कम से कम आठ से दस दस बीस बीस बार गिनके मुझे बहुत ही चौक जाती हूं मैं तो यह सब सिर्फ पिंचिंग का ही कमाल है तो जो भी फूल मुड़ जाया रहता है वो डेली मेरा यह काम रहता है कि मैं उसको तुरन थी वहां से हटा दूँ वहां से नई ब्रांच निकले और नया फूल आए नई फूल जायेगा और हमारे पोधे की एनर्जी बिल्कुल भी वेश्ट नहीं होगी उस पोधे के बीच को बनाने में तो यह आप जरूर करें अपने पोधों की पिंचिंग हमेशा करते रहें और गर्मियों में पर्सलेंट पर्चूल का और या फिर बेबी सन रोज इस टाइप के जो प्लांट हैं वो लगाएं जिससे आपकी बास्केट फूलों से भरी रहें और पिंचिंग हमेशा करते रहें सर्दियों में भी आप अगर बास्केट बनाते हैं फूल वाले पोधे लगाते हैं तो उनकी पिंचिंग करना बहुत जरूरी है इससे पोधा बहुत जादा होता जाता है फूल इतने आते हैं एकी पोधे पर कि आप घिनना आपको मुस्किल हो जाएगा तो इसी तरह से मैं अपने सारे इन फूलों के इतने भी पुराने फूले उनको तुरंत डेली हटाती हूँ जो कि आप देख सकते हैं और यह मेरा डेली का काम है सुबह सुबह क जब मैं पानी देती हूँ उस टाइम तो यह काम आप जरूर करिए और देखिए इसका जो रिजल्ट है आपको बहुत ही जड़ी देखने को मिल जाएगा आपने जो भी इस तरह के प्लांट्स लगाए होंगे बास्केट में या फिर फूल वाले उनमें आप यह काम करके द प्रूनिंग आप कभी भी कर सकते हैं और प्रूनिंग किस तरह से करनी है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगे आपको तो तो दोस्तों यह बास्केट ऐसे ही सुन्दर नहीं बनी है इनमें मेरी डेली की मेहनत है जो मैं सुबह सुबह बिलकुल धान से देखकर इनकी पि प्रूर करें और फिर आप रिजल्ट खोदी आपको देखने को मिल जाएगा तो इस तरह से सुन्दर सुन्दर बास्केट्स आपकी बहुत ही फूलों से भरी तयार हो जाएंगी और दिन पर दिन यह बढ़ते ही जा रहे हैं जिस तरह से मैं इनको जितना भी तोड़ती हू उससे जादा नेक्स्ट अगले दिन बहुत सारी उसमें कलियां दिखती हैं और यह बढ़ जाती है कलियों से इसके अलावा जिस तरह से आप गुडल का पौधा मेरा देख सकते हैं कमेंट भी आ रहे थे कि मैं अपना गुडल का पौधा दिखाओं तो दोस्तों इस पर सुबह की तो बस यहाँ पर गेट खुल जाता है तो यहाँ पर रख देती है उसको जहाँ पर सुबह की इसको थोड़ी सी धूप मिलती है चार पांच चार घंटे की अगर निकलती है तो इसके अलावा पूरे दिन यह पोधा इंडोर ही रहता है और देखिए अब इसमें दुबारा से फिर से कलिया आनी स्टार्ट हुई है उसकी हर एक ब्रांच पर कली है आप देख सकते हैं और ये एक बहुती कमाल की बात होगी कि इंडोर अगर इसमें मैं इसको रख रही हूं और इस पर फूल आएं तो हाँ आउटडोर मैं इसको बिल्कुल क्योंकि रखने है वो इसको धूप मिल जाए इसके लावा पूरे दिनिये इंडोर रहता है तो कलिया आप देख सकते हैं हर एक ब्रांच पर धेरो कलिया आई हुई है और तो इस तरह से अगर किसी भी आपके गुढल के पोधे पर या फिर जैसे की जो भी इस तरह के पोधे हैं गुलाव जहां से आप कट करेंगे हैं हर जब नई ब्रांच निकलती है और अगर फूल नहीं आ रहे हैं तो हमें प्रूनिंग करनी चाहिए ताकि हमारा पोधा घना बने और उस पर कलिया आए जाद फूल आएंगे तो ये बहुत जरूरी आप देख सकते हैं, ये पोधा जो है नीचे से सिर्फ एक ही ब्रांच है, उपड़ इसमें कम से कम 10 ब्रांच हैं, उपड़ से इतना घना है ये पोधा, और इस पर हर एक ब्रांच पर कली आई हुई हैं, तो जब इस पर फूल जब खिलेंगे, तो कित इतना सुन्दर लगेगा, ये उपड़ से बिलकुल घना है, 10 ब्रांच हैं, 8-10 ब्रांच हैं इसमें, और हर एक ब्रांच पर कली है, तो जब नई ब्रांच निकलती हैं, तो इसलिए हमें पोधे की पूनिंग करनी चाहिए, ताकि उसमें से वहां से एक ही ब्रांच है, हमा बहुत जरूरी है, ये आप जरूर करते रहें अपने पोधों पर अगर आप जादा से जादा फूल पाना चाहते हैं तो, तो आप देख सकते हैं इस पोधे पर कितनी ब्रांच हैं, और ये बहुत ही अच्छी बात है कि अब ये इस पोधे ने फिर से ग्रोथ स्टार्ट की है और दोबारे से सारी नई नई कली आई है इस पर और हर एक ब्रांच पर कली है, अब जो इन पर फूल खिलेंगे तो मैं आपको जरूर वीडियो में दिखाऊंगी, तो दोस्तो इस तरह से आप अपने जो फूल वाले प्रांट से उन पर बहुत जादा से जादा फूल प डेली करते रहें, बाकी प्रूनिंग तो आप जब करें जब आपके पोधे पर कलिया ना हो या फिर आपको लग रहा हो कि हमारा पोधा फूल नहीं दे रहा है, लेकिन ये जो इस टाइप के फूल है और ऐसी बासकेट बनाएं आप गर्मियों में भी, गर्मियों में आप पर्सलेन, पर्चुल का लगाएं और मिक्स लगाएं कई कई कलर्स की, तो बहुत ही घनी और सुन्दर फूलों से भरी हुई बासकेट तयार होंगे और ये ऐसे प्लांट हैं जो जितनी ज़्यादा धूप निकलती है उतने ही अच्छी खिलते हैं, तो धूप में खिली हु तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू वेरी मॉच, बाई